Bihar की राजधानी पटना में पिछले 20 सालों का रिकॉर्ड गर्मी ने तोड़ रखा है। आज 45 डिग्री के पार टेम्परेचर जाने की संभावनाएँ मौसम विभाग ने जारी कर दिया है। आपको बता दें कि Bihar में पिछले 10 दिनों से भारी गर्मी की वजह से लोगों के जीवन पर काफ़ी प्रभाव पड़ चुका है और लोग अब परेशान हो चुके हैं गर्मी की वजह से। जिस तरीके से गर्मी ने अपना प्रचंड रूप दिखाया है, ऐसे में लोग इसमें बीमार भी हो रहे हैं और अस्पतालों में जो मरीजों की संख्या है वो बहुत अधिक बढ़ गई है। हालाँकि मौसम विभाग ने अलर्ट भी जारी कर रखा है कि 12 या 13 जून से Bihar के 19 जिलों में भारी बारिश की संभावनाएँ भी हो सकती हैं। केरल से monsoon अपना रुख बदलते हुए कर्नाटक होते हुए धीरे धीरे आगे बढ़ रहा है, लेकिन जब तक बंगाल की खाड़ी में कोई चक्रवाती तूफान या फिर कोई हलचल नहीं पैदा होगी, तब तक Bihar सहित उत्तर प्रदेश, दिल्ली, इन तमाम राज्यों में, इन तमाम जगहों पे बारिश नहीं आ सकती है। लेकिन Bihar में देखिए, Bihar की राजधानी पटना की बातचीत करें तो पिछले 20 सालों का रिकॉर्ड टूट चुका है। लोग चिलचिलाती धूप में परेशान हो चुके हैं। लोग जब बाहर निकलते हैं तो पछुआ हवा की वजह से जो गर्माहट रहती है हवा में, वो उनके फेफड़ों से होते हुए जो जा रहा है, ऐसे में फेफड़ों पे काफ़ी असर भी पड़ रहा है। और मौसम विभाग ने अलर्ट भी जारी कर रखा है कि अगर आप बाहर निकलते हैं तो ज़रा संभल के निकला कीजिए, क्योंकि गर्म हवा की वजह से आपके स्वास्थ्य पर असर भी पड़ सकता है। तो आज देखिए 43 डिग्री या फिर 45 डिग्री के पार पारा पहुंचने की संभावनाएं मौसम विभाग ने जारी कर रखा है। आपको बता दें कि शुक्रवार को पटना में अधिकतम तापमान चौवालीस दशमलव चार डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया है, जो 12 सालों में सबसे अधिक बताया जा रहा है। 2011 में पटना का अधिकतम तापमान चौवालीस दशमलव तीन डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया था। दिन के साथ ही रात का तापमान भी सामान्य से 12 डिग्री अधिक रह रहा है। मौसम विभाग ने आज 16 जिलों में अलर्ट जारी किया है। शुक्रवार को बातचीत करें तो वैशाली जो है वो सबसे गर्म जिला रहा, तापमान चौवालीस दशमलव आठ डिग्री। सिवान में भी 43 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया है। अगले तीन से चार दिनों के दौरान प्रदेश में लू का असर देखने को मिल सकता है। हालांकि बारिश की भी संभावनाएं जताई जा रही हैं। चलिए जिलावार तरीके से हम आपको बता दें तो वैशाली चौवालीस दशमलव आठ डिग्री, भोजपुर चौवालीस दशमलव छः डिग्री, पटना चौवालीस दशमलव चार डिग्री, पश्चिम चंपारण चौवालीस दशमलव एक डिग्री, शेखपुरा चौवालीस दशमलव एक डिग्री, नालंदा तैंतालीस दशमलव आठ डिग्री, सिवान तैंतालीस दशमलव चार, गया तैंतालीस दशमलव तीन, औरंगाबाद तैंतालीस दशमलव दो, सारण में भी तैंतालीस दशमलव एक डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया है। दर्शकों, हम आपको अभी बता दें कि पटना में फिलहाल चौंतीस डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया है।
और 34 डिग्री के साथ आज 43 डिग्री तापमान भागने की भी संभावना है। हालांकि हवा जो है वो 10 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से फिलहाल चल रहा है। चूँकि पछुआ हवा की वजह से थोड़ी सी गर्मी में राहत जरूर है, लेकिन हवा बंद होने के साथ ही साथ आपको बता दें कि स्थितियां और ज़्यादा बिगड़ सकती हैं। आपको बता दें कि जैसे जैसे समय का हम आपको बताएं कि समय के अनुसार 10 बजे 36 डिग्री रहेगा, ग्यारह बजेगा तो सैंतीस डिग्री हो जाएगा, 12 बजते ही उनतालीस डिग्री और एक बजे इकतालीस डिग्री और दो बजते तीन बजते के साथ ही साथ बयालीस डिग्री सेल्सियस दर्ज किया जाएगा। वहीं हवाओं का जो रुख है नौ दशमलव तीन किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवा आज चलेगी, यानी कि आज भी बयालीस डिग्री सेल्सियस दर्ज की जाएगी। रात के तापमान की बातचीत करें तो रात के तापमान में सुबह अगले दिन यानी कि कल की बातचीत करें तो सुबह चार बजे तीस डिग्री सेल्सियस मापा जा सकता है। कल के मौसम में थोड़ा सा बदलाव जरूर होगा, लेकिन फिलहाल Bihar की राजधानी पटना में पिछले 20 सालों का रिकॉर्ड टूट चुका है और गर्मी आप देख पा रहे होंगे किस तरीके से बाहर पड़ रहा है। फिलहाल मौसम से जुड़ी तमाम खबरें लगातार हम आपको देते रहेंगे। देखते रहिए हमारा चैनल The Bihar Top. धन्यवाद।